नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है target classes with harish sir में। इस वीडियो में हम Balvikas एवं शिक्षा शास्त्र से रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो आगामी Ctet की परीक्षा के लिए बहुत उपयोगी होंगे। और जो लोग भी हमारे चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे किसी भी नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोग को समय से मिल सके। देखते हैं आज का फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन है, एक अच्छा विद्यालय वह है जो कड़ी प्रतियोगिता की भावना पर जोर देता है, जहां प्रत्येक बालक खुशी का अनुभव करे तथा बिना एक दूसरे के सहयोग से व्यक्तिगत रूप से सीखे। सी ऑप्शन है जो बालक के सामाजिक स्तरीकरण को समझने तथा कक्षा के वातावरण को प्रगतिशील व प्रेरणास्पद बनाए। और डी ऑप्शन है जो आदर्श उत्तरों को याद करने पर जोर दो। तो राइट आंसर कौन सा होगा? एक अच्छा विद्यालय वह है जो बालक के सामाजिक स्तरीकरण को समझने तथा कक्षा के वातावरण को प्रगतिशील व प्रेरणास्पद बनाए। यानी सी ऑप्शन सही होगा। डिटेल देख लेते हैं इसकी। अच्छा विद्यालय वह है जो बालकों के सामाजिकरण को समझने तथा बालकों में बिना विभेद किए, यानी उसमें कोई भेद नहीं होना चाहिए, उन्हें समान परिस्थितियों में उपलब्ध कराए। साथ ही कक्षा कक्ष का वातावरण इस प्रकार हो कि बालकों को प्रोत्साहन प्राप्त होता हो और इसका अभिप्रेरण स्तर बना रहे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सेकंड। एक सिद्धांत के रूप में निर्मित, एक सिद्धांत के रूप में निर्मिततावाद क्या है? अनुकरण की भूमिका पर केंद्रित करता है, अधिगमकर्ता के स्वयं के शब्दों का निर्माण करने की भूमिका पर जोर देता है, सूचनाओं को रटने तथा प्रत्यास्मरण द्वारा परीक्षण पर जोर देता है, और डी ऑप्शन है शिक्षक की प्रधान भूमिका पर जोर देता है। तो एक सिद्धांत के रूप में निर्मित वाद क्या है? तो इसका राइट आंसर होगा अधिगमकर्ता की स्वयं के शब्दों का निर्माण करने की भूमिका पर जोर देता है। इससे क्या होता है, अधिगमकर्ता का मानसिक एवं संज्ञानात्मक विकास हो सकता है। यानी इस तरीके से क्या होगा, जो अधिगमकर्ता जो सीखने वाला है उसका मानसिक एवं संज्ञानात्मक विकास हो सकेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निचली कक्षाओं में पढ़ाते समय एक शिक्षक को प्राथमिकता देनी चाहिए। यानी जो प्राइमरी स्तर होता है उसमें पढ़ाते समय किसको प्राथमिकता देनी चाहिए? व्याख्यान विधि को, दत्त कार्य को, कहानी कथन को, और डी ऑप्शन है समूह चर्चा को। तो निचली कक्षाओं में पढ़ाते समय एक शिक्षक को प्राथमिकता किसमें देनी चाहिए? कहानी कथन को, यानी डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगर आप निचली कक्षाओं में पढ़ा रहे हैं तो उसके लिए सबसे पहले प्राथमिकता देंगे कहानी कथन को। ये कहानी से क्या होता है, बच्चे कहानी को अच्छे से समझ सकते हैं, क्योंकि कहानी में सभी बच्चे एक साथ में एकाग्रचित होकर उसको समझेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फोर, शिक्षा बच्चों की सहायक होती है उनके। शिक्षा काहे में सहायक होती है बच्चों के? शारीरिक विकास में, केवल मानसिक विकास में, सर्वांगीण विकास में, केवल चरित्र विकास में। तो शिक्षा बच्चों के लिए किसमें सहायक होती है? सर्वांगीण विकास में। यानी शिक्षा का मुख्य उद्देश्य होता है बच्चों के सर्वांगीण विकास करना। यानी शिक्षा का जो मुख्य उद्देश्य है बच्चे का सर्वांगीण विकास करना होता है, ताकि परिस्थितियों के साथ खुद का समायोजन स्थापित कर अपने बुद्धि का अधिकतम विकास कर सकें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फाइव, शिक्षण सबसे अधिक प्रभावी होता है जब विद्यार्थी विषय में रुचि लेते हैं, शिक्षक को विषय का गहन ज्ञान हो, सी ऑप्शन है विद्यार्थियों को उनके मानसिक स्तर के अनुरूप शिक्षा दी जाए, और डी दिया हुआ है एक ही विषय वस्तु को बार-बार दोहराया जाए। तो शिक्षण सबसे अधिक प्रभावी कब होगा? विद्यार्थियों को उनके मानसिक स्तर के अनुरूप जब शिक्षा दी जाए। यानी जब विद्यार्थियों को उनके मानसिक स्तर के अनुरूप शिक्षा दी जाएगी तब शिक्षण अधिक प्रभावी होगा। इसके लिए शिक्षक को बौद्धिकता भिन्नता तथा व्यक्तिक भिन्नता का ज्ञान होना आवश्यक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं सिक्स। और जो लोग भी चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें और साथ में वीडियो को लाइक करते भी रहें। एक बालक कक्षा में सीखे गए गणित का उपयोग किसी अन्य विषय के प्रश्न को हल करने में करता है तो यह है, यानी एक बालक कक्षा में सीखे गए गणित का उपयोग किसी अन्य विषय के प्रश्न को हल करने में करता है तो क्या है ये? अधिगम का सकारात्मक स्थानांतरण, अधिगम का शून्य स्थानांतरण, अधिगम का नकारात्मक स्थानांतरण या प्रेरणात्मक स्थानांतरण। तो ये कैसा स्थानांतरण होगा? अधिगम का सकारात्मक स्थानांतरण। यानी एक बालक में सीखे गए गणित का उपयोग किसी अन्य विषय के प्रश्न को हल करने में अगर किया जाता है तो सकारात्मक स्थानांतरण होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं सेवन।
निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प अधिगम के संबंध से सही नहीं है? यानी कौन सा विकल्प जो है अधिगम के संबंध में सही नहीं है? अधिगम समायोजन है, अधिगम सिर्फ ज्ञान प्राप्ति है, अधिगम विकास है, और डी दिया हुआ है क्या? अधिगम परिपक्वता है। तो कौन सा सही नहीं है ये बताना है। तो अधिगम सिर्फ ज्ञान प्राप्ति है, ये क्वेश्चन सही नहीं है, जो क्वेश्चन पूछा गया उसके अकॉर्डिंग ऑप्शन सही नहीं है। बाकी अधिगम के लिए अधिगम समायोजन है, अधिगम विकास है और अधिगम परिपक्वता है। ये ऑप्शन अगर दिया होता कि कौन-कौन से अधिगम से रिलेट करते हैं तो ये तीन ऑप्शन जो दिए हुए हैं ये रिलेट करते हैं। क्वेश्चन में पूछा गया है नहीं है तो सही ऑप्शन होगा अधिगम सिर्फ ज्ञान प्राप्ति है, बी ऑप्शन राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं एट। आप लोग अपनी स्कोरिंग करते रहिएगा कि कितने क्वेश्चन आप लोग के सही होते हैं। कक्षा तीन के विद्यार्थियों के लिए निम्नलिखित में से शिक्षण का सबसे अच्छा तरीका कौन सा होगा? प्रयोगशाला विधि, समूह वार्तालाप, व्याख्यान विधि या सृजनात्मक क्रियाकलाप। तो यहाँ पे कौन सा राइट आंसर हो जाएगा? कक्षा तीन के विद्यार्थियों के लिए शिक्षण का सबसे अच्छा तरीका कौन सा होगा? सृजनात्मक क्रियाकलाप। यानी कक्षा तीन जो प्राथमिक स्तर के विद्यार्थियों के शिक्षण का सबसे अच्छा तरीका है सृजनात्मक क्रियाकलाप द्वारा शिक्षा देना, जिसमें विद्यार्थी किसी कार्य को करके सीखता है। यानी सृजनात्मक क्रियाकलाप में क्या होता है? विद्यार्थी किसी कार्य को करके सीखता है। राइट आंसर डी ऑप्शन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं नाइन। निचली कक्षाओं में शिक्षण की खेल विधि जिस पर आधारित है वह है, वह कौन सी विधि है जो खेल विधि पर आधारित है? शिक्षण विधि, शारीरिक शिक्षा कार्यक्रम, शिक्षण की विधियों के सिद्धांत, विकास और वृद्धि के मनोवैज्ञानिक सिद्धांत, और डी दिया हुआ है ऑप्शन शिक्षण के समाजशास्त्रीय सिद्धांत। तो यहां पर राइट आंसर कौन सा होगा? विकास और वृद्धि के मनोवैज्ञानिक सिद्धांत। यानी निचली कक्षाओं में शिक्षण की खेल विधि जिस पर आधारित वह है विकास और वृद्धि के मनोवैज्ञानिक सिद्धांत। सी ऑप्शन सही होगा। इसकी डिटेल देख लेते हैं। विकास एवं वृद्धि के मनोवैज्ञानिक सिद्धांत के आधार पर निचली कक्षाओं में शिक्षण की खेल विधि प्रयोग की जाती है ताकि बच्चों में समायोजन एवं शारीरिक क्षमता का संतुलित विकास हो सके। इससे क्या होता है, बच्चों के बच्चों में समायोजन एवं शारीरिक क्षमता का संतुलित विकास होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन।
बच्चों को झूठ बोलने की आदत को सुधार सकते हैं। किस तरीके से बच्चों के झूठ बोलने की आदत को सुधारा जा सकता है? उन्हें दंड देकर, झूठ के कुप्रभाव पर भाषण देकर, सच बोलने वाले बच्चों के उदाहरण देकर, या सच बोलने वाले बच्चे को पारितोषिक देकर। तो यहाँ पे राइट आंसर कौन सा होगा? यानी किस तरीके से बच्चों के झूठ बोलने की आदत में सुधार किया जा सकता है? तो ये राइट हो जाएगा सच बोलने वाले बच्चे को पारितोषिक देकर। यानी सच बोलने वाले बच्चों को पारितोषिक पुरस्कार देकर झूठ बोलने वाले बच्चों के आदत में सुधार ला सकते हैं, क्योंकि पारितोषिक के प्रलोभन में बच्चा झूठ बोलने की आदत में सुधार करना प्रारंभ कर देगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं इलेवन। छात्रों के द्वारा अधिक से अधिक ज्ञानेंद्रियों का उपयोग निम्नलिखित को प्रभावित करता है। यानी छात्रों के द्वारा अधिक से अधिक ज्ञानेंद्रियों का उपयोग जो है किसको प्रभावित करता है अधिक? शिक्षण प्रक्रिया को, अधिगम प्रक्रिया को, अधिगम उत्पाद को, और डी ऑप्शन दिया हुआ है अधिगम उत्पाद एवं प्रक्रिया को। तो छात्रों के द्वारा अधिक से अधिक ज्ञानेंद्रियों का उपयोग किसको प्रभावित करता है? अधिगम उत्पाद एवं प्रक्रिया को। डी ऑप्शन सही होगा। छात्रों द्वारा अधिक से अधिक ज्ञानेंद्रियों का उपयोग छात्र के अधिगम उत्पाद तथा प्रक्रिया को प्रभावित करता है तथा छात्र अपने ज्ञानेंद्रियों के अनुसार ही अधिगम उत्पादन करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं ट्वेल्व। एक शिक्षक को साधन संपन्न होना चाहिए, इसका अर्थ है, इसका क्या अर्थ होगा? उसके पास पर्याप्त धन संपन्ना, सम, संपन्नता होनी चाहिए, यानी उसके पास पर्याप्त धन संपन्न होना चाहिए, और उसके उच्च अधिकारियों से संपर्क होने चाहिए, और सी ऑप्शन है उसे अपने विद्यार्थियों की समस्याओं को हल करने के लिए पर्याप्त ज्ञान होना चाहिए, और डी ऑप्शन दिए हुए विद्यार्थियों के बीच उसकी अच्छी प्रतिष्ठा होनी चाहिए। तो राइट आंसर कौन सा ऑप्शन होगा? एक शिक्षक को साधन संपन्न होना चाहिए, इसका क्या अर्थ होगा? उसे अपने विद्यार्थियों की समस्याओं को हल करने के लिए पर्याप्त नॉलेज यानी ज्ञान होना चाहिए। सी ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं थर्टीन। यदि कोई विद्यार्थी कक्षा में प्रश्न गलत पूछता है तो आप क्या करेंगे? यदि कोई विद्यार्थी कक्षा में गलत प्रश्न पूछता है तो आप एक टीचर होने के नाते क्या करेंगे? विद्यार्थी को डांटेंगे, अन्य विद्यार्थियों की मदद से प्रश्न को सही करेंगे, उदाहरण देकर गलती बताएंगे, और डी दिया हुआ गलत प्रश्न के कारण उत्तर पर प्रभाव समझाएंगे। तो क्या करेंगे आप एक टीचर होने के नाते? उदाहरण देकर गलती बताएंगे। अगर कोई विद्यार्थी कक्षा में गलत प्रश्न पूछता है तो उसको उदाहरण देकर बताएंगे कि जो प्रश्न पूछा गया वो गलत है और राइट क्या होगा ये भी उसको बताया जाएगा। यानी इसकी डिटेल देखते हैं। विद्यार्थी द्वारा गलत प्रश्न पूछे जाने पर शिक्षक को विद्यार्थी के साथ किसी प्रकार का नकारात्मक व्यवहार नहीं अपनाना चाहिए। इससे विद्यार्थी के अधिगम पर विपरीत प्रभाव पड़ता है। किसी अन्य विषय वस्तु का उदाहरण देकर प्रश्न की गलतियों को बताकर बालक को सही उत्तर बताने के लिए प्रोत्साहित किया जाना चाहिए। राइट आंसर होगा सी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 14, मन का मानचित्रण संबंधित है। ये बताना है जो मन का मानचित्रण हो किससे संबंधित है? साहसिक कार्यों की क्रिया योजना से, मन का चित्र बनाने से, मन की क्रियाशीलता पर अनुसंधान से, और डी है बोध समझ बढ़ाने की तकनीक से। तो मन का मानचित्रण किससे संबंधित है? यह संबंधित है मन की क्रियाशीलता पर अनुसंधान से। ये मन का मानचित्रण का अर्थ है मन की क्रियाशीलता पर अनुसंधान। किसी कार्य को करने से पहले उसकी एक रूपरेखा मन में बना लेना चाहिए। तो डी ऑप, सी ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 15, व्याख्या, अनुमान और नियंत्रण प्राकल्पना के लक्ष्य हैं। जो व्याख्या, अनुमान और नियंत्रण प्राकल्पना एक फिल इन द ब्लैंक्स के लक्ष्य हैं। इसमें एक ऑप्शन कोई सही होगा, फिल करना है। पारंपरिक तर्कणा, आगमनात्मक तर्कणा, निगमनात्मक तर्कणा, वैज्ञानिक पद्धति। तो यहाँ पे व्याख्या, अनुमान और नियंत्रण प्राकल्पना के लक्ष्य कौन सा होगा इसमें फिल होगा? वैज्ञानिक पद्धति के लक्ष्य हैं। ये किसके लक्ष्य हैं? वैज्ञानिक पद्धति के लक्ष्य हैं। डी ऑप्शन राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 16। और जिसने भी अभी तक Ctet की हमारी प्रीवियस CLASSES नहीं देखी हैं, प्लेलिस्ट में हमने सभी CLASSES दे दी हैं और डिस्क्रिप्शन में भी सारी CLASSES का लिंक दे दिया जाएगा, वहां से भी आप लोग देख सकते हैं। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और जो लोग चैनल पर नए हैं वो सब्सक्राइब कर दें।
निम्नलिखित में से समस्या समाधान को क्या बाधित नहीं करता है? कौन समस्या समाधान को बाधित नहीं करता है? अंतर्दृष्टि, मानसिक प्रारूपता जिसको बोलते हैं मेंटल सेट्स, और अंतर्दृष्टि को बोलते हैं इंसाइट, मोर्चाबंदी और निर्धारण। तो इसमें कौन बाधित नहीं करता है? अंतर्दृष्टि, यानी समस्या समाधान को बाधित नहीं करता है अंतर्दृष्टि। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं सेवनटीन, अभ्यास के नियम द्वारा छात्रों में विकसित होती है। अभ्यास के नियम के द्वारा छात्रों में क्या विकसित होता है? परिश्रम की आदत, बुद्धि, अंतर्दृष्टि या समस्या समाधान क्षमता। तो अभ्यास के नियम के द्वारा छात्रों में क्या विकसित होता है? समस्या समाधान क्षमता। जितना ज्यादा बच्चे अभ्यास करेंगे उतने ही ज्यादा उस पर समस्या समाधान की क्षमता विकसित होगी। इसकी डिटेल देख लेते हैं। अभ्यास के नियम द्वारा छात्रों में समस्या समाधान क्षमता का विकास होता है। बार-बार के अभ्यास से मांसपेशियों तथा मस्तिष्क के स्नायु तंत्र उस क्रिया को करने के अभ्यस्त हो जाते हैं और प्राणी उस प्रक्रिया की पुनरावृत्ति यंत्रवत करने लगता है। क्योंकि क्रिया को बार-बार करने से व्यक्ति की बुद्धि दृढ़ होती चली जाती है। इससे क्या होगा? समस्या समाधान क्षमता अधिक बढ़ेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 18, निम्नलिखित में से कौन सा आधारभूत सहायता का एक अच्छा उदाहरण है जिसका आशय है समस्या समाधान को तब तक सीखना जब तक शिक्षार्थी स्वयं न कर सके। ए ऑप्शन उसे यह बताना कि वह बार-बार प्रयास द्वारा कर सकती है। बी है समस्या का समाधान जल्दी देने के लिए पुरस्कार देना। सी है उसे आधा समाधान यानी हल किया उदाहरण उपलब्ध करवाना। और डी दिया उसे कहना कि जब तक वह समस्या का समाधान नहीं कर लेती तब तक घर नहीं जा सकती। तो यहाँ पे क्वेश्चन के अकॉर्डिंग राइट आंसर कौन सा होगा? ए ऑप्शन सही हो जाएगा। उसे यह बताना कि वह बार-बार प्रयास द्वारा कर सकती है, यानी किसी भी कार्य को सीखने के लिए अगर उसको हम बार-बार प्रयास करते हैं तो सीखा जा सकता है। राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। समस्या समाधान के लिए शिक्षक द्वारा विद्यार्थियों से बार-बार प्रयास कराना चाहिए ताकि विद्यार्थियों में स्वयं समस्या के समाधान का कौशल विकसित हो जाए। इससे क्या होगा? विद्यार्थी के अंदर स्वयं समाधान के कौशल का विकास होगा। यह प्रक्रिया तब तक चलती रहनी चाहिए जब तक विद्यार्थियों को समस्या समाधान का अधिगम न हो जाए। यह अधिगम या प्रयास आधारभूत सहायता का सबसे अच्छा उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 19, निम्नलिखित में से कौन सी समस्या समाधान की वैज्ञानिक पद्धति का पहला चरण है? पहला चरण कौन सा होगा? प्राकल्पना का परीक्षण करना, समस्या के प्रति जागरूकता, सी है प्रासंगिक जानकारी को एकत्र करना, और डी ऑप्शन दिया हुआ है प्राकल्पना का निर्माण करना। तो राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा यहाँ पे? समस्या समाधान की वैज्ञानिक पद्धति का पहला चरण कौन सा होगा? समस्या के प्रति जागरूकता, यानी बी ऑप्शन राइट होगा। किसी भी प्रकार की समस्या समाधान का पहला चरण है समस्या के बारे में जानना। इसे वैज्ञानिक भाषा में समस्या के प्रति जागरूकता के नाम से जाना जाता है। यानी अगर ये समस्या के प्रति जागरूकता न दिया हो तब दिया होगा समस्या के बारे में जानना। तो राइट आंसर होगा बी ऑप्शन। नेक्स्ट देखते हैं ट्वेंटी, शिक्षक डैश के अलावा निम्नलिखित सभी को करते हुए समस्या समाधान को विद्यार्थियों के लिए मजेदार बना सकता है। कैसे मजेदार बना सकता है समस्या समाधान को विद्यार्थियों के लिए? ऑप्शन देख लेते हैं। सृजनात्मक चिंतन के लिए असीमित व्यवहार उपलब्ध कराने से, जब विद्यार्थी स्वयं से कोई कार्य करने की कोशिश कर रहे हों तो उनसे परिपूर्णता की अपेक्षा करने से, मुक्त अंत वाली सामग्री उपलब्ध कराने से, और डी है मुक्त खेल के लिए समय देने से। तो राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन ऑप्शन नंबर बी सही होगा। जब विद्यार्थी स्वयं से कोई कार्य करने की कोशिश कर रहे हों तो उनसे परिपूर्णता की अपेक्षा करने, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। इसकी डिटेल देखते हैं। शिक्षक को जब विद्यार्थी स्वयं से कोई कार्य करने की कोशिश कर रहे हों तो उनसे परिपूर्णता की अपेक्षा नहीं करनी चाहिए, बल्कि उनके द्वारा किए गए त्रुटियों को कम करने के लिए उन्हें प्रेरित करना चाहिए। इसलिए विद्यार्थियों से परिपूर्णता की अपेक्षा न करके समस्या समाधान को रोचक बनाया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं ट्वेंटी वन, निम्नलिखित में से समस्या समाधान को क्या बाधित नहीं करता? कौन इसमें समस्या समाधान को बाधित नहीं करता? ये रिपीटेड क्वेश्चन है। अंतर्दृष्टि, मानसिक प्रारूपता, मोर्चाबंदी या निर्धारण। तो कौन बाधित नहीं करता है? अंतर्दृष्टि। बाकी मानसिक प्रारूपता, मोर्चाबंदी और निर्धारण ये सब क्या करते हैं? बाधित करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं ट्वेंटी टू, शिक्षार्थियों से यह अपेक्षा करना है कि वे ज्ञान को उसी रूप में पुनः प्रस्तुत कर देंगे जिस रूप में उन्होंने उसे ग्रहण किया है। ये ऑप्शन है अच्छा है क्योंकि यह शिक्षक के लिए आकलन में सरल है। बी ऑप्शन है एक प्रभावी आकलन युक्ति है। सी ऑप्शन है समस्यात्मक है क्योंकि व्यक्ति अनुभवों की व्याख्या करते हैं और ज्ञान को ज्यों का त्यों पुनः उत्पादित नहीं करते। और डी ऑप्शन है अच्छा है क्योंकि जो हमारे मन में है हम उसे रिकॉर्ड करने लगते हैं। तो राइट आंसर कौन सा होगा? ऑप्शन सी ऑप्शन सही हो जाएगा। समस्यात्मक है क्योंकि व्यक्ति अनुभवों की व्याख्या करते हैं और ज्ञान को ज्यों का त्यों पुनः उत्पादित नहीं करते हैं। इसकी डिटेल देखते हैं। यह परिस्थिति समस्यात्मक है कि शिक्षार्थी ज्ञान को उसी रूप में पुनः प्रस्तुत करें जिस रूप में उन्होंने ग्रहण किया है। यानी अगर शिक्षार्थी ज्ञान को उसी रूप में जिस तरीके से ग्रहण किए हैं उस तरीके से अगर प्रस्तुत करेंगे तो उससे क्या होगा? पहली बात तो उसको प्रस्तुत नहीं कर पाएंगे, क्योंकि कोई भी व्यक्ति शिक्षार्थी किसी भी विषय वस्तु पर यानी किसी विषय वस्तु पर प्राप्त ज्ञान को अपने अनुभवों के द्वारा व्याख्या करता है तथा ज्ञान को ज्यों का त्यों पुनः उत्पादित नहीं करता। ज्ञान को ज्यों का त्यों उत्पादित करना रटने की प्रक्रिया को बढ़ावा देता है। अभी हमने क्या बताया ऊपर कि जो उसी तरीके से ज्यों का त्यों लिखेंगे तो वो किसको बढ़ावा देगा? रटने को, तथा इससे मानसिक तथा बौद्धिक विकास अवरुद्ध हो जाता है। यहाँ पे सी ऑप्शन सही हो जाएगा। आप लोग अपनी स्कोरिंग करते रहिएगा और जो लोग चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक कर दें और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ में शेयर भी करते रहें जिससे उनको भी इसका लाभ मिल सके। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 23। यदि कोई शिक्षिका चाहे कि उसके विद्यार्थी समस्या समाधान कौशल प्राप्त कर ले तो विद्यार्थी को ऐसे क्रियाकलापों में लगाना चाहिए जिनमें हो पूछना, तर्क करना और निर्णय लेना, बहुविकल्पी प्रश्नों वाले स्तरीकृत कार्यपत्रक, प्रत्ययस्मरण प्रत्ययस्मरण रटकर और समझना, और डी ऑप्शन दिया है ड्रिल और अभ्यास। तो यहां पर राइट आंसर कौन सा होगा? पूछना, तर्क करना और निर्णय लेना। यदि कोई शिक्षिका चाहे कि उसके विद्यार्थी समस्या समाधान कौशल प्राप्त कर लें तो विद्यार्थी को ऐसे क्रियाकलापों में लगाना चाहिए जिनमें पूछना, तर्क करना और निर्णय लेना समाहित हो।
इसकी डिटेल देखते हैं। यदि कोई शिक्षिका चाहे कि उसके विद्यार्थी समस्या समाधान कौशल प्राप्त कर लें तो उन्हें ऐसे अधिगम प्रक्रिया में लगाना चाहिए जिसमें वे सक्रिय रूप से भाग लेकर, जैसे सवाल पूछना, तर्क करना, निर्णय लेना आदि गतिविधियों के द्वारा सीखें, ताकि उनमें समस्या समाधान, सामाजिकता, सामान्य ज्ञान, तर्क शक्ति आदि में प्रवीणता आ सके। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 24। जीन पियाजे के अनुसार अधिगम के लिए निम्नलिखित में से क्या आवश्यक है? जीन पियाजे के अनुसार अधिगम से कौन सा रिलेट करेगा ऑप्शन? शिक्षार्थी के द्वारा पर्यावरण की सक्रिय खोजबीन। सेकंड है वयस्कों के व्यवहार का अवलोकन। सी है ईश्वरीय न्याय पर विश्वास। और डी है शिक्षकों और माता-पिता द्वारा पुनर्बलन। तो क्या आवश्यक है इसमें? राइट आंसर कौन सा होगा? शिक्षार्थी के द्वारा पर्यावरण की सक्रिय खोजबीन। यानी जीन पियाजे के अनुसार अधिगम के लिए क्या आवश्यक होगा? शिक्षार्थी के द्वारा पर्यावरण की सक्रिय खोजबीन। ए ऑप्शन राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 25। मनोचित्रण का संदर्भ है। इसी से रिलेटेड एक क्वेश्चन अभी हमने कराया हुआ था मनोचित्रण से रिलेटेड, वहां पे आंसर दूसरा था, यहाँ पे ऑप्शन और आंसर सब चेंज है। रिलेट उसी तरीके से कर रहा है क्वेश्चन सेम टू सेम। जो ऑप्शन था वहां पे दूसरा दिया हुआ था, यहाँ पे दूसरा दिया हुआ है। ए ऑप्शन है अर्थग्राह्यता को बढ़ाने की एक तकनीक, जोखिम भरे कार्य के लिए कर्म योजना, सी है मन का चित्र खींचना और डी है मन के प्राकार्य का अन्वेषण। तो मनोचित्रण का संदर्भ क्या है? मन के प्राकार्य का अन्वेषण, यानी डी ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं सिक्स ट्वेंटी सिक्स। किस प्रकार से एक अध्यापिका बच्चों को बेहतर समस्या समाधानकर्ता बनने में सहायता कर सकती है? बच्चों को विविध प्रकार की समस्याओं का समाधान करने के मौके देना तथा उनका हल करते समय सहयोग देना। सेकंड है समस्याओं का समाधान करने के लिए वस्तु रूप में पुरस्कार देना। सी है बच्चों की पाठ्यपुस्तक में समस्याओं का उत्तर देखने के लिए प्रोत्साहित करना। डी दिया है विद्यार्थियों के सामने प्रस्तुत सभी समस्याओं के सही समाधान उपलब्ध कराना। तो राइट आंसर कौन सा होगा?
इसमें कौन सा सही होगा ऑप्शन? ए ऑप्शन सही हो जाएगा। बच्चों को विविध प्रकार से, विविध प्रकार की समस्याओं का समाधान करने के मौके देना तथा उनका हल करते समय सहयोग देना। डिटेल देख लेते हैं। एक अध्यापिका अपने बच्चों को बेहतर समस्या समाधान करता तभी बना सकती है जब वह बच्चों को विविध प्रकार की समस्याओं का समाधान करने का मौका दे तथा उनका हल करते समय सहयोग दे। यानी ए ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट देखते हैं ट्वेंटी सेवन, डैश के अतिरिक्त निम्नलिखित समस्या समाधान की प्रक्रिया के चरण हैं। परिणामों की आशा करना, समस्या की पहचान, समस्या का छोटे हिस्सों में बांटना और डी है संभावित युक्तियों को खोजना। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? परिणामों की आशा करना, यानी ए ऑप्शन सही होगा। यानी समस्या समाधान के चरण कौन-कौन से होते हैं? एक तो हो गया ये समस्या की पहचान, दूसरा समस्या का छोटे हिस्सों में बांटना, संभावित युक्तियों को खोजना और समस्या का विश्लेषण और समस्या समाधान का तार्किक विश्लेषण। ये सारे क्या होंगे? ये समस्या समाधान की प्रक्रिया के चरण होंगे। और यहाँ के अतिरिक्त पूछा गया तो, तो राइट आंसर क्या होगा? परिणामों की आशा करना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 28, समस्या समाधान प्रायः उन विद्यालयों में सफल है जहां केवल उच्च स्तरीय शैक्षिक उपलब्धि पर ही बल दिया जाता है, अध्यापक केंद्रित शिक्षा शास्त्र प्रभावी है, परिवर्तनशील या लचीली पाठचर्या है और डी है कक्षाओं में छात्रों का सम समूहीकरण उपलब्ध है। तो समस्या समाधान प्रायः किन विद्यालयों में सफल है? परिवर्तनशील लचीली पाठचर्या है, यानी सी ऑप्शन सही होगा क्वेश्चन के अकॉर्डिंग। समस्या समाधान विधि से शिक्षण कार्य करना प्रायः उन विद्यालयों में सफल होता है जहां पाठचर्या लचीली, परिवर्तनशील व संक्षिप्त हो। सी ऑप्शन सही होगा। आप लोग अपनी स्कोरिंग अवश्य करते रहिएगा कि 30 में से आपके कितने क्वेश्चन सही होते हैं, और इसी तरीके के क्वेश्चन आपके Ctet के एग्जाम में पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 29, निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता समस्या समाधान उपागम का विशेष चिन्ह है? सही उत्तर प्राप्त करने का सामान्यतः एक उपागम होता है। समस्या केवल एक सिद्धांत प्रकरण पर आधारित होती है। समस्या कथन में संकेत अंतर्निहित रूप से दिया होता है। और डी है समस्या मौलिक होती है। तो यहाँ पर राइट आंसर होगा समस्या कथन में संकेत अंतर्निहित रूप से दिया होता है। तो इसकी डिटेल देखते हैं। समस्या समाधान उपागम की मुख्य विशेषता होती है कि समस्या कथन में संकेत अंतर्निहित रूप से दिया होता है, जिसे पहचान कर समस्या समाधान किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं थर्टी, और ये आज का लास्ट क्वेश्चन है। किसी प्रगतिशील कक्षा की व्यवस्था में शिक्षक एक ऐसे वातावरण को उपलब्ध कराकर अधिगम को सुगम बनाता है जो नियामक है, समावेशन और हतोत्साहित करता है, आवृत्ति को बढ़ावा देता है या खोज को प्रोत्साहन देता है। तो किसी प्रगतिशील कक्षा की व्यवस्था में शिक्षक एक ऐसे वातावरण को उपलब्ध कराकर अधिगम को सुगम बनाता है जो खोज को क्या करता है, प्रोत्साहन देता है। यानी डी ऑप्शन यहाँ पे सही होगा। इसकी डिटेल देखते हैं। किसी प्रगतिशील कक्षा व्यवस्था में शिक्षक एक ऐसे वातावरण को उपलब्ध कराता है जिसमें विद्यार्थी अधिगम प्रक्रिया में सक्रिय रूप से शामिल होते हैं और अपने प्रयासों से समस्या का समाधान करते हैं। ऐसी प्रक्रिया में शिक्षक मात्र एक सहायक या सहयोगी के रूप में कार्य करता है। तो इस डी ऑप्शन सही होगा। और आप लोग स्कोरिंग करिएगा कि 30 में से आपके कितने क्वेश्चन सही होते हैं। 30 में से आपके 25 प्लस तो आने ही चाहिए। और जो लोग भी हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे किसी भी नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोग को समय से मिल सके। और जिसने भी Ctet की हमारी CLASSES नहीं देखी, वो सारी CLASSES हमने प्लेलिस्ट में पिनअप कर दी, वहाँ से आप लोग देख सकते हैं। Stet के साथ साथ हमारे चैनल पर सुपर टेट की CLASSES, K V S P R T, D triple S P P R T और T G T P G T physical education की CLASSES चलाई जा रही हैं। जिसने भी अभी तक ये सारी CLASSES नहीं देखी हैं वो लोग प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। नए वीडियो में मिलते हैं नए क्वेश्चंस के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार।